हेलो हेलो, क्या हाल है? अंदर चले जाओ यार, सर्दी है। हेलो, आवाज़ आ रही है आपको? अस्सलाम मैं हूं तैयब खान और आप देख रहे हैं Tayyab k dawar। पिछले चार पाँच दिनों से मौसम जो है ना बिल्कुल इस तरह है। ये देखिए, लोग फ्री की सिगरेट पी रहे हैं, मुंह से धुएं निकल रहे हैं और बादल ही बादल हैं। पिछले दो तीन दिन पहले है मैं गया था इस्लामाबाद, वहाँ पर मौसम ठीक था, धूप भी निकल रही थी और जो है ना, और ये धुंध की एक लहर पड़ी है। तकरीबन मैंने नेट में उसको देखा है, ये बांग्लादेश और इंडिया और pakistan की कुछ पट्टी है, इन सब पर धुंध की एक पट्टी पड़ी हुई है। और मौसमियात वाले कह रहे हैं कि तकरीबन चौदह पंद्रह जनवरी तक यही हाल रहेगा। आज बादल भी है, अभी भी थोड़ी थोड़ी सी बारिश शुरू हो चुकी है और इस वक्त मैं मौजूद हूँ अपने बैठक में। सूरत हाल है, आप देख सकते हैं। बारिश के साथ साथ थोड़ी थोड़ी सी हवा भी चल गई है और मैंने जो है ना शो किया इन लोगों को पाला है, यानी बकरियां और कुछ बकरे हैं। मैंने कहा चलो सर्दी में हमारा टाइम भी पास होगा और इस पिंजरे से जितने भी कबूतर वगैरह थे वो हमने हटा लिए। उसमें से जो लोकल देसी कबूतर थे वो हमने बेच दिए और जो अच्छे वाले थे वो हमने पिछले जो पिंजरे हैं हमारे उनमें रख लिए हैं जी। और ये है बकरियों की पोजीशन, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। हमने कुछ जी एक दर्जन बकरियाँ ली हैं, जिसमें कुछ बकरियाँ हैं और कुछ बकरे हैं जो कि लोकल मंडी से एक जगह दूसरे जगह से परचेज़ किए। उसमें एक हमने जो है ना सदका कर लिया है और बाकी ग्यारह ये बच्चे हैं। और ये उनके लिए अंदर माहौल बनाया है, आग भी हमने जलाई हुई है और वो जिसमें वो घास वगैरह खाते हैं। तो ये पोजीशन है, उम्मीद करता हूँ आप लोग को पसंद आएगा। हमारे सारा आए हुए थे, चूँकि दिसंबर है, अभी तकरीबन जनवरी शुरू हो चुकी है, दिसंबर में उनकी छुट्टियाँ थी और माशाल्लाह बहुत अच्छी गुजारी। हम मसरूफ़ भी थे क्योंकि साल में वो स्कूल वगैरह से तकरीबन यही कोई दो तीन बार आते हैं, बड़ी छोटी दिसंबर पर गर्मियों की छुट्टियों में। कुछ बच्चे हुए हैं जिनकी वापसी नहीं हुई, वहाँ पर गेम खेल रहे हैं। हमारे मौलाना साहब जो है ना, उसने आग जलाई हुई है। ये है भी बड़े मेहनती और हाफिज़ भी हैं माशाल्लाह। मेरे चौथे नंबर पे भाई हैं ये, हमाद ख़ान नाम है इनका। ये हमारा कज़न है उस्मान ख़ान। उस्मान ख़ान, क्या हाल है आपके?
ठीक है।
आज के लिए इतना ही, आज की व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगले व्लॉग में। अल्लाह हामी नासिर, अल्लाह हाफिज़।